तेज़ी से वजन को कम करने वाली 10 सबसे अच्छी टिप्स। नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Healthy Beauty Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, यदि आपके पेट पर टायर बन चुके हैं, कहने का मतलब है कि पेट के साइड की चर्बी अधिक बढ़ने लगी, तो आपको संभल जाना चाहिए, क्योंकि साइड की चर्बी बहुत से अन्य रोग लेकर बनती है। या आप ये कह सकते हैं कि पेट की साइड की चर्बी बढ़ने से हृदय कमज़ोर होने लगता है। पहली टिप्स आती है, गेहूं की रोटी के बदले विभिन्न प्रकार के आटे की रोटियां खाना शुरू करें। गेहूं के आटे में आपको अधिक कार्ब्स मिलते हैं जो आपको ऊर्जा देने का ही काम करते हैं। गेहूं की रोटी में आपको कम पोषक तत्व मिलते हैं, इसलिए गेहूं के आटे में बाकी अन्य आटे शामिल करें, जैसे बाजरा, रागी, मक्का आदि। दूसरी टिप्स आती है, सुबह शाम पैदल चलना शुरू कर दें। सुबह शाम पैदल चलने से आप बहुत सी कैलोरी बर्न कर सकते हैं। बहुत से व्यक्ति ऐसे होते हैं जो बिल्कुल भी पैदल नहीं चलते हैं। एक कहावत है कि यदि आप पैदल नहीं चलेंगे तो दवाइयाँ चलने लगती है, इसलिए कैलोरी को फैट के रूप में इकट्ठा नहीं होने दें, उसे जलाएं जितना जला सकते हैं उतना जलाएं। बहुत सी महिलाएं ऐसी होती है जो थोड़ा सा चलने के बाद थक जाती है, इसलिए जब भी आप थक जाएं एक बार रुक जाएं और फिर से चलना शुरू करें। तीसरी टिप्स आती है, दोपहर में यदि खाना खाते हैं तो उसके साथ दही को लेना ना भूलें। दही के अंदर भरपूर मात्रा में पोषक तत्व मौजूद होते हैं। दही के अंदर ऐसे एंजाइम होते हैं जो आपके खाने को पचाने का काम करते हैं, इसलिए खाना खाने के बाद दही का इस्तेमाल करें ताकि आपका खाना पच सके। फोर्थ टिप्स है, यदि सफ़ेद चावल का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो इसे कम कर दें, क्योंकि सफ़ेद चावल के इस्तेमाल से आपके शरीर को ऊर्जा अधिक मिलेगी, लेकिन पोषक तत्व बहुत कम मिलेंगे। चावल की जीआई इंडेक्स बहुत अधिक होती है, साथ ही साथ चावल का जीएल भी अधिक होता है, इसलिए चावल का कम इस्तेमाल करें और चावल में अन्य सब्जियां मिक्स करके खाएं, जैसे राजमा, गोभी, टमाटर, चेरी इत्यादि।
पांचवी टिप्स है, रिफाइंड आटे से बने हुए खाद्य पदार्थों का सेवन बिल्कुल ही छोड़ दें। बहुत से व्यक्ति ऐसे होते हैं जो कि सफ़ेद ब्रेड को हल्का भोजन मानते हैं, लेकिन मैं आपको एक बात बता देती हूँ कि ब्रेड सिर्फ देखने में हल्की होती है, लेकिन वास्तव में वह एक रोटी से ज़्यादा शारीरिक वजन को बढ़ाती है। रिफाइंड आटे से बने हुए खाद्य पदार्थ जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर इत्यादि खाद्य पदार्थों का इस्तेमाल करना बंद कर दें। सिक्स टिप्स है, रात को सोने से पहले दालचीनी चाय का इस्तेमाल करें। दालचीनी के अंदर ब्लड शुगर को कम करने के गुण मौजूद होते हैं, जो कि इंसुलिन हार्मोन को बढ़ने से रोकते हैं। यदि आपके रक्त में शुगर की मात्रा कम रही तो इसका मतलब है कि बहुत कम फैट आपके शरीर पर जमेगा। दालचीनी चाय का रात में सोने से पहले सेवन करने से शरीर का थर्मिक इफेक्ट भी बढ़ने लगता है, जिसके कारण आपके शरीर की कैलोरी सोते वक्त भी जलने लगती है और आपके शरीर का एक्स्ट्रा फैट पिघलने लगता है। सेवेंथ टिप्स है, गलत डाइटिंग से वज़न कम करने का प्रयास बंद करें। बहुत ऐसे डाइट प्लान होते हैं जिसमें 1200 कैलोरी से कम लिखा होता है। यदि आप पूरे दिन में 1200 कैलोरी से कम खाते हैं तो इसका मतलब है कि बाकी अन्य प्रकार की बीमारियां आपके संपर्क में है। यदि आप हेल्दी रहकर वज़न कम करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपको हेल्दी डाइट प्लान के बारे में बताऊंगी। एट टिप्स है, सलाद का सेवन जितना कर सके उतना करें। सलाद का सेवन करने से आपके शरीर को अत्यधिक फाइबर मिलता है। यह फाइबर पानी में घुलकर पेट में जेली जैसा पदार्थ बना लेता है, जिससे आपके लंबे समय तक भूख का एहसास नहीं होता है। यदि आपके बार-बार खाने की आदत कम हो जाए तो आप कम कैलोरी ग्रहण करेंगे, जिससे आपका वज़न कम करने में आसानी होगी। नाइन टिप्स है, आप खाने में कौन सा तेल इस्तेमाल में लेते हैं? कहीं आप खाने में रिफाइंड ऑयल का तो इस्तेमाल नहीं करते। यदि आप खाने में गंदे तेल से पकाते हैं तो बाहर से सब्जी लाते हैं तो जो कि गंदे तेल से तैयार की हुई होती है, तो आप ऐसे खाने को आज ही छोड़ दें। आप खाना पकाने के लिए जैतून के तेल का इस्तेमाल करें।
इसमें टेंथ टिप्स है, क्या आप सेब का इस्तेमाल करते हैं? यदि आप सेब का इस्तेमाल नहीं करते तो करना शुरू कर दीजिए। सेब के अंदर एक प्रकार का एसिड होता है जो खाना को पचाने का काम करता है, इसलिए स्नैक्स के रूप में आप सेब का इस्तेमाल करें जो शरीर में टॉक्सिन को बाहर निकालता है। धन्यवाद।